तो फाइनली हमारे इंडिया के बहुत सारे मेजर सिटीज़ में जो है 5G की सर्विसेज अवेलेबल कर दिया गया है। आप इजीली अब उसे अपने मोबाइल फ़ोन पर एक्सेस कर सकते हो। तो डेफिनेटली हम अपग्रेड कर रहे हैं 4G से 5G और बहुत जल्दी हमने कर लिया। अभी कुछ दिन पहले 3G चल रहा था, फिर अचानक से 4G आया और अभी हम 5G की तरफ चल रहे हैं। तो डेफिनेटली हो सकता है इन फ्यूचर आपको बहुत जल्दी 6G, 7G, 8G जो जो जी है सारे देखने को मिलते रहेंगे। बट यहाँ पे होता ही है कि जब भी मार्केट में कोई नई टेक्नोलॉजी आती है तो वहाँ पे बहुत सारे उससे रिलेटेड क्वेश्चंस और बहुत सारी क्वेरीज भी आप लोगों के मन में उठती हैं और डेफिनेटली उसका जवाब देना हम लोग जैसे, हमारे जैसे यूट्यूबर्स का काम है। यहाँ पे बहुत मेजर क्वेरी आ रही है कि हमारे पास तो 4G का sim card है तो हम उसे 5G में कैसे अपग्रेड कर सकते हैं, यानी हमारे पास 5G का sim card कैसे आएगा, हम अपने पुराने वाले सिम में कैसे 5G पे अपग्रेड कर पाएंगे। तो सबसे बड़ा यही क्वेश्चन है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मेरा नाम है, खैर नाम में क्या ही रखा है यार, स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। क्वेरी आ रही है कि 4G SIM को कैसे अपग्रेड करें 5G में, तो ये बहुत ही बेसिक और मेजर क्वेरी है और मुझे भी लगता है यार बहुत सारे लोग नहीं समझ पा रहे होंगे यार कि जब जैसे हुआ क्या था, जब 3G SIM cards थे तो उस समय जब 4G आया था तो हर किसी को अपने सिम को अपग्रेड करना पड़ा था, नया सिम लेना पड़ा था जिसमें 4G supportable SIM card जब कंपनीज दे रही थी तो उनमें अपग्रेड करना पड़ता था। बट अभी क्या है फ्रेंड, सबसे पहले आपके मन में एक क्वेश्चन जो आ रहा है कि हमें कैसे अपग्रेड करेंगे अपने सिम को, नया सिम कैसे लेंगे, तो सबसे पहले अपने दिमाग से इस बात को एकदम क्लियरली निकाल कर फेंक दीजिए कि आपको किसी भी तरह का सिम अपग्रेड करना पड़ेगा। डेफिनेटली एयरटेल की अभी फ़िलहाल जो एयरटेल की 5G services है तो एयरटेल ने ऑफिशियली स्टेटमेंट जारी कर दिया है कि उनकी जो 5G services हैं वो उनके 4G SIM में प्रॉपरली सपोर्ट करेंगे। आपको किसी भी तरह का कोई भी सिम अपग्रेडेशन कराने की ज़रूरत नहीं, यानी आपको स्टोर पे जाके सिम चेंज नहीं करवाना है, कोई 5G वाला सिम लेने की ज़रूरत नहीं है। और जियो ने अभी खैर जियो की तरफ से ऐसा कोई स्टेटमेंट आया नहीं है, बट जैसे ही आएगा सबसे पहले वीडियो आपको मिलेगी, इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यहाँ पे कुछ और भी क्वेरीज हैं कि यार मेरे पास तो मोबाइल फ़ोन है जो 5G support भी करता है और मेरे एरिया में 5G आ भी चुका है, बट फिर भी मैं उस पर 5G मतलब 5G का नेटवर्क उसमें नहीं आ रहा है या फिर मैं उसे 5G access नहीं कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पे होता हुआ ये है कि बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ हैं जो 5G mobile phones तो बहुत पहले से बेच रही हैं, बट उन्होंने 5G वाला जो फीचर है उसको लॉक करके रखा है। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, अगर आपके मोबाइल में 5G सपोर्टेबल है सॉफ्टवेयर तो डेफिनेटली सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू आपकी मोबाइल कंपनी आपको एक अपडेट के थ्रू उसे इनेबल कर देगी, यानी आप इजीली उसे एक्सेस कर पाओगे। तो डोंट वरी अबाउट दैट, आप आसानी से 5G access कर पाओगे, बस थोड़ा सा वेट करिए अपडेट वगैरह के बारे में। और यहाँ पे एक क्वेश्चन ये है कि क्या हर सिम में ही 5G चलेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो पुराने sim card से, जैसे कुछ लोग ऐसे भी हैं जो 2G और 3G sim card आज भी यूज करते हैं, तो यार उनके में 4G ही नहीं चलेगा तो 5G कहाँ से चलेगा, तो उनको डेफिनेटली अपग्रेड करना पड़ेगा। बट ये विदाउट एनी कॉस्ट है, यानी बिल्कुल फ्री है। आप अपने नियरेस्ट स्टोर पर जाइए अपने सर्विस प्रोवाइडर के और वहाँ पे अपने पुराने सिम को दीजिए और नया सिम आप उनसे ले सकते हो 5G वाला।
और ईजिली आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी 5G को एक्सेस कर पाओगे। तो आई थिंक कि जो भी क्वेरीज वगैरह थी सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अगर इसके अलावा भी कोई क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स तो यार आप ही लोग के लिए है ना, तो आप लोग वहाँ पे कमेंट क्यों नहीं करते हो? क्या करो, आप कमेंट करोगे तो उससे हमें पता चलेगा कि आप क्या जानना चाहते हो हमसे, आपको और किस किस चीज़ों के बारे में हम जानकारी दे सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना, मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में किसी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।